अगर आप महिला पर्यवेक्षक की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आप ही के लिए है। एक बार आप अपनी तरफ से सवाल को सॉल्व करके देखिएगा, साथ ही प्रैक्टिस करके जाइएगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर एक क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा, यह आपका REASONING से संबंधित सवाल है जो आपके व्यापम और पीएससी में अक्सर क्वेश्चन पूछते हैं। तो आप हॉस्टल वार्डन की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें तो नहीं पूछेगा, लेकिन महिला पर्यवेक्षक की तैयारी कर रहे हैं उसमें REASONING का सवाल पूछेगा, है ना। तो चलिए सॉल्व करते हैं। एक निश्चित कूट भाषा में आर ए आर ई को दो और सी ए टी को वन लिखा जाता है, तो उसी भाषा में R I C K S H A W को कैसे लिखा जाएगा, तो इसको सॉल्व करते हैं। आपको तो मालूम ही होगा कि देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले फार्मूला आपका नहीं लगेगा, इसको आप याद रखना, ए ई आई ओ यू, ये आपका पांच स्वर है, ठीक है, पांच वावेल हैं, इसको याद रखना। जैसे कि देख सकते हैं आप यहाँ पर आर ए आर ई, यानी कि इसमें जो है आर ए आर ई में कौन सा स्वर है, देखिए आपका ए, ए वाला आपको दिख रहा है। उसी प्रकार सी ए टी को लिख लेते हैं। चलिए अब इसमें ढूंढते हैं, तो देखिएगा यहाँ पर देखिए ए ई आई ओ यू हमने यहाँ पर निकाला है, तो इसमें कितना है ए ई, यानी कि यहाँ पर मात्रा कितना है दो, तो यहाँ पर हमें दो लिखा है। उसी प्रकार सी ए टी में ए वावेल है तो यहाँ पर एक लिखा है। तो यहाँ पर देखते हैं R I C K S A, S के बाद क्या होगा एच ए डब्ल्यू। तो यहाँ पर हम देखेंगे कौन कौन सा वावेल है, तो यहाँ पर ए वावेल दिख रहा है, यहाँ पर और कौन सा वावेल दिख रहा है, जल्दी से देखिए यहाँ पर ए वावेल दिख, आर आई आई दिखा, यानी कि मात्र यहाँ पर दो दिख रहा है, तो इतना इसका आंसर कौन सा होगा दो, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। यहाँ पर आपको क्लियर समझ में आया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जैसे यहाँ पर दी गई श्रृंखला में लुप्त संख्या को ज्ञात करना है, जैसे देखिए सात नौ चौदह चौबीस डॉट, यहाँ पर हमको संख्या ज्ञात करना है और ये संख्या आगे बढ़ती हुई है। तो आंसर है पैंतालीस, आंसर बी सैंतीस, आंसर सी इकतालीस, आंसर डी फोर्टी थ्री। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो दी गई श्रृंखला में देखिए सात और नौ में कितने का अंतर है, जल्दी से बताइएगा। सात और नौ में दो का अंतर है। उसी प्रकार नौ और चौदह में कितने का अंतर है, पाँच का, और चौदह और चौबीस में दस का। उसी प्रकार यहाँ पर हमें ज्ञात करना है। तो चलिए देखिए यहाँ पर एक बार फिर से समझिएगा कि देखिए यहाँ तक तो अंतर हमें निकाल ले कि किसका वर्ग होगा क्या होगा, यहाँ पर हमको समझना है। तो कुछ नहीं करना आपको, इन दोनों को फिर अंतर लेना है। दो और पाँच में कितना का अंतर है, तीन का। उसी पर इसमें कितना का अंतर है, पाँच का, है ना। तो ये विषम संख्या चल रही है तीन पाँच, तो इधर आपका सात आना चाहिए, सात, ठीक है। यहाँ पर आपका सात आ चुका है। एक मिनट ना, इसको हम इसको कैंसिल कर देते हैं। यहाँ पर ये आपका सात आ चुका है। तो देखिए यहाँ पर कौन से डॉट आएगी आपकी, कौन सी डॉट आएगी यहाँ पर? अगर सात आ रहा है तो दस और सात कितना होता है? सत्रह। ठीक है, कितना हो गया? सत्रह। तो देखिए सत्रह और चौबीस को हम जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? चौबीस। और सत्रह को हम जोड़ेंगे तो सात चार ग्यारह का एक, तीन और एक चार, इकचालीस। तो यहाँ पर कितना आएगा आपका? इकचालीस। ठीक है, यहाँ पर कितना आएगा आपका? इकचालीस। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? आंसर सी। समझ में आया क्या? जैसे कि देखिए यहाँ पर तीन पाँच सात, तो यहाँ पर नौ आएगा। सत्रह और नौ को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा? वैसे पर इस प्रकार आपका सड़सठ बनेगा। ठीक है, समझ में आया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिए गए विकल्पों में विषम संख्या चुनना है। मतलब देखिए ए बी सी और डी दिया गया है तो इनमें हमें विषम संख्या चुनना है। कैसे बनेगा सवाल बताएंगे। चलिए देखिए एक सौ उनहत्तर किसका वर्ग है? एक सौ उनहत्तर तेरह का वर्ग है। ठीक है, तो तेरह का वर्ग है तो उसको किस प्रकार लिखेंगे? तेरह और एक चौदह जोड़ रहे हैं तो कितना बढ़ रहा है आपका? चौदह आ रहा है। उसी प्रकार दो सौ पच्चीस किसका वर्ग है? पंद्रह का। ठीक है, तो पंद्रह का वर्ग है तो इसको करते हैं, पंद्रह का वर्ग है, पंद्रह प्लस कितना करेंगे? वन तो नहीं करेंगे, तीन करेंगे तभी जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आपका? अट्ठारह। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ। उसी प्रकार एक सौ छियानवे किसका वर्ग है? एक सौ छियानवे आपका चौदह का वर्ग है। ठीक है, तो चौदह का वर्ग है तो इसको ऐसे करते हैं चौदह, और इसको एक तो नहीं जोड़ेंगे, तीन जोड़ेंगे तभी सत्रह आएगा आपका। तीन जोड़ते हैं तो कितना आ जाएगा आपका? सत्रह। उसी प्रकार देखिए दो सौ छप्पन किसका वर्ग है? सोलह का। ठीक है, दो सौ छप्पन सोलह का वर्ग है तो देखिए तो सोलह और कितना जोड़ेंगे यहाँ पर? तीन जोड़ेंगे तभी उन्नीस होगा, तो तीन जोड़ते हैं तो कितना आ जाएगा आपका? उन्नीस। यहाँ तक क्लियर हुआ? यहाँ तक क्लियर हुआ। देखिए अब इसमें तीन तीन, इसमें तीन कॉमन दिख रहा है, लेकिन इसमें एक जोड़ रहे हैं, है ना, तो सबसे डिफरेंट किसमें है? देखिए पंद्रह और तीन जोड़ रहे हैं तो आपका अट्ठारह आ रहा है, चौदह और तीन जोड़ रहे हैं तो आपका सत्रह आ रहा है, सोलह और तीन जोड़ रहे हैं तो आपको उन्नीस आ रहा है, जबकि तेरह और एक जोड़ेंगे चौदह आएगा। यानी कि कितना डिफरेंस है यहाँ पर? पूरे तीन तीन सेम है, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल अलग है, एक ही जोड़ रहे हैं यहाँ पर, मतलब कौन सा आएगा इसका आंसर? तो इसका आंसर आपका ए होगा। समझ में आया? क्योंकि देखिए इसमें प्लस वन जुड़ रहा है, बाकी में plus three plus three plus three जुड़ रहा है, यानी कि तीनों सेम है, जबकि ये पहला वाला बिल्कुल डिफरेंट है। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा आपका? ए। यहाँ तक क्लियर हुआ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें आपको श्रृंखला में समझना होगा कि प्रतिस्थापित करने वाली संख्या कौन सा है, कैसा आएगा आंसर। तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने का आसान तरीका है, देखिए बारह आठ आपका बीस हो जा रहा है तो ऐसा नहीं बनेगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर तो बीस पहले से दिया है तो इस प्रकार नहीं बनेगा, तो इसको गुणा भाग करना पड़ेगा। ठीक है, अगर हम इस प्रकार करते हैं, आठ और चार का गुणा करते हैं तो कितना होगा? आठ चौक बत्तीस। ठीक है, तो बत्तीस में अगर हम बारह को घटा देते हैं तो कितना आएगा? बत्तीस में बारह घटाएंगे तो आपका बीस आएगा।
उसी प्रकार सात और नौ का गुणा करेंगे कितना का सात निया तिरसठ, तिरसठ में अगर हम पच्चीस को घटाते हैं तो कितना आएगा आपका अड़तीस, और छः चौक चौबीस, चौबीस में अगर हम चौबीस को घटाएंगे तो कितना आएगा आपका जीरो। तो इसका आंसर कौन सा दिख रहा है, आंसर ए, यानी कि यहाँ तक आपको क्लियर हुआ। ऐसे ही और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। चलिए यहाँ तक आज की क्लास ख़त्म करते हैं। ऐसे चार क्वेश्चन लेकर आए थे जो आपके महिला पर्यवेक्षक में पूछे जा सकते हैं। तो डेली अगर आप महिला पर्यवेक्षक की क्लास करना चाहते हैं, REASONING से संबंधित सवाल देखना चाहते हैं तो डेली बने रहिएगा, है ना। और महिला पर्यवेक्षक में विभिन्न योजनाएं की क्लास चल रही है, अगर आप जुड़ना चाहते हैं। तो।